ये दो बूंद फेस पे जो मैजिक करेगा लगाने के बाद जस्ट यही बोलेंगी वाओ। हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? I hope आप सभी अच्छे होंगे और अपने स्किन का खूब सारा ध्यान आप लोग रख रहे होंगे। आज का वीडियो हाईली रिक्वेस्टेड वीडियो है। क्या आप लोग को पता है कि विटामिन सी हमारी स्किन के लिए कितना ज़्यादा ज़रूरी है? आजकल भाग दौड़ के ज़िंदगी में हमारे पास इतना टाइम नहीं होता है कि हम अपने स्किन की अच्छी से केयर करें, टाइम टाइम से अपने स्किन की देखभाल करें, जिसके वजह से स्किन टाइम से पहले बूढ़ा दिखने लगता है, लूज होने लगता है, स्किन का जो लचीलापन है वो ख़त्म होने लगता है और फेस पे जो दाग धब्बे दिखते हैं उसका ही मतलब क्या ही बोला जाए, इतना ज़्यादा स्किन प्रॉब्लम इस टाइम देखने को मिल रहा है। तो आज के इस वीडियो में आप लोग के साथ विटामिन सी क्रीम बोल सकते हैं, सीरम बोल सकते हैं, इसके बारे में आप लोग को बताने वाली हूँ। इस तरह का वीडियो आपको कहीं भी देखने को नहीं मिलेगा। इसे लगाने के बाद जस्ट यही बोलेंगी वाओ। फ्रेंड, आज जो रेमेडी आप लोग को बता रही हूँ, जो सीरम बनाने का तरीका बता रही हूँ, ये हमारे स्किन के लिए एक तरीके से अमृत है। अगर आप तीस पार कर चुकी हैं, फेस पे बहुत ज़्यादा फाइन लाइंस दिख रहा है, रिंकल्स की समस्या बहुत ज़्यादा हो गई है, स्किन का लचीलापन ख़त्म हो गया है, फेस बहुत ज़्यादा बूढ़ा सा नज़र आ रहा है, तो ज़्यादा बातें ना करते हुए चलिए देख लेते हैं कि इसे किस तरीके से बनाना है। टमाटर का फेस पैक आप यूज किए होंगे, फेशियल किए होंगे, लेकिन आज हम टमाटर का यूज करके एक ऐसा सीरम तैयार करने वाले हैं जो हमारे सारे स्किन प्रॉब्लम को जड़ से ही ख़त्म करेगा। कोई भी स्किन प्रॉब्लम जो होता है, जब तक उसके जड़ पे हम काम नहीं करेंगे, ऊपर से चाहे कुछ भी लगा लें वो नहीं ठीक होगा। तो आज हम जड़ पे काम करने वाले हैं। फेस के काले दाग धब्बा हुआ, या तो स्किन लूज हुआ, या तो स्किन बहुत ज़्यादा डल हुआ, जो भी स्किन प्रॉब्लम आपके फेस पे है सभी को ये अकेले डील करेगा। तो हम यहाँ पर लिए हैं एक पका हुआ टमाटर, इसे पानी से धुलकर अच्छे से साफ कर लीजिएगा और थोड़ा सा पका हुआ टमाटर का यूज करिएगा। आधा टमाटर ही हम यहाँ पे ले रहे हैं और इसका आप पेस्ट भी बना सकते हैं या तो इस तरीके से कद्दूकस भी कर सकते हैं। ये चेहरे के रंगत को निखारेगा, चेहरे के काले दाग धब्बे को लाइट करेगा, झुर्रियाँ को ख़त्म करेगा। जो भी इंग्रेडिएंट हम इसमें ले रहे हैं सारा नेचुरल है। और इस तरह का अगर आप क्रीम या तो सीरम मार्केट में लेने जाएंगी तो कई मतलब कि बहुत सारा पैसा आपका लग जाएगा और हर कोई परचेज भी नहीं कर पाता है। इतना ज़्यादा कॉस्टली होता है कि कोई भी मतलब कि ज़्यादातर लोग इसे ले ही नहीं पाते हैं। मार्केट वाला जो क्रीम है, सीरम है, इसके आगे वो भी बेकार ही है एक तरीके से कहा जाए तो। उसमें तो केमिकल्स होता है, वो हमारी स्किन के लिए अच्छा भी नहीं होता है। कुछ टाइम के लिए तो स्किन पे ग्लो भी आता है, लेकिन आगे चल के स्किन बहुत ज़्यादा वो ख़राब कर देता है। पर ये नेचुरल है और नेचुरल चीज़ों का जितना ज़्यादा आप यूज करेंगी आपके स्किन के लिए ही अच्छा रहेगा। आगे चल के आपका स्किन हेल्दी भी रहेगा, ग्लोइंग भी रहेगा।
तो हम यहाँ पे जो टमाटर था उसे कद्दूकस कर लिए थे और उसका पूरा रस हमें उसका पल्प भी चाहिए, उसका रस भी चाहिए। तो आप यहाँ पे छन्नी का यूज मत करिएगा, ये मेरा ट्रिक है। आप यहाँ पे छन्नी मत लीजिएगा, कोई भी कॉटन का या तो मलमल का कपड़ा ले सकती हैं और उसे छान लीजिएगा, ठीक है, ताकि इसका जो बीज है और जो मोटा भाग है वो भी निकल जाएगा। तो इस तरीके से कोई भी कपड़े से आप अच्छे से दबा दबा करके इसका पूरा रस निकाल लीजिएगा। इसमें भरपूर मात्रा में विटामिन सी होता है और विटामिन सी हमारे स्किन पे क्या मैजिक कर सकता है इसके बारे में बहुत कम लोगों को ही पता होगा। तो हम यहाँ पे सबसे पहले एक बाउल लिए हैं और इसमें हम ऐड किए हैं एक चम्मच टमाटर का जो रस था और पल्प, दोनों उसमें काफ़ी ज़्यादा गाढ़ा हो गया था, तो एक चम्मच उसे हम लिए हैं। और दूसरी इंग्रेडिएंट हम यहाँ पे एक ही चम्मच ऐड किए हैं चावल का माड़। चावल का माड़ स्किन ब्राइटनिंग के लिए जाना जाता है, एंटी एजिंग पे काम करता है, स्किन के डलनेस को ये रिमूव करता है, फेस पे ग्लो आता है। जितनी भी कोरियंस होती हैं इस तरह का क्रीम उन लोगों का सीक्रेट होता है। तो हम यहाँ पे एक चम्मच चावल का माड़ डाले थे और इसमें हम एक से डेढ़ चम्मच ऐड किए हैं एलोवेरा जेल। एक बार ज़्यादा डाल देंगी तो फिर ये मिक्स नहीं होगा, तो पहले थोड़ा-थोड़ा करके हमें इसमें डालना है और मिक्स करते रहना है ताकि एक अच्छा सा क्रीम बने। अभी इसमें बहुत कुछ जाना बाकी है, अभी ये बना नहीं है। सबसे पहले हम मिक्स कर रहे हैं ताकि ज़्यादा मिक्स करने में टाइम ना लगे। थोड़ा-थोड़ा करके मिक्स करेंगे तो एक अच्छा सा गाढ़ा सा क्रीम बनेगा। इसे आप सीरम भी बोल सकते हैं, क्रीम भी बोल सकते हैं। अगर आप एक महिला हैं या तो आप एक पुरुष हैं, हर कोई इसे लगा सकता है। स्किन वाइटनिंग के लिए बहुत अच्छा है। अगर आप अपने कलर को थोड़ा सा फेयर करना चाहती हैं तो ये क्रीम आपके लिए बहुत काम आ सकता है। इसे लगाने के बाद फिर मार्केट वाला क्रीम आप छोड़ ही देंगी लगाना। इसे आप सुबह भी लगा सकती हैं, रात में भी लगा सकती हैं। जब भी आपको टाइम मिले अपने फेस को क्लीन करिए और इसे दो से तीन बूंद लेकर पूरे फेस पे लगाइए। तो जैसे कि आप लोग देख सकते हैं कि मैं यहाँ पे मिक्स भी कर रही हूँ और थोड़ा-थोड़ा करके एलोवेरा जेल मैं इसमें डाल भी रही हूँ। इसे बनाने में मुझे चार से पाँच स्पून एलोवेरा जेल लगा था। मैं इसे एक हफ्ता के लिए बना रही हूँ क्योंकि दोनों टाइम यूज करूँगी तो थोड़ा सा ज़्यादा लगेगा। अगर आप सिर्फ रात के लिए बना रहे हैं, दिन में आपके पास टाइम नहीं होता है या तो आप एक वर्किंग वुमेन हैं तो दिन में आप दूसरा कोई क्रीम यूज करती हो तो रात में इसे लगाइएगा। तो थोड़ा सा ही बनाकर ट्राई करिए, अच्छा रिजल्ट मिलता है तो दोबारा से फिर ताज़ा बना लीजिएगा। इसमें हम ऐड किए हैं पाँच से छः बूंद बादाम का तेल, ठीक है जी। आप यहाँ पे विटामिन सी का जो कैप्सूल आता है उसका भी ऑयल ले सकते हैं, पर वैसे भी हम इसमें टमाटर डाले हैं तो विटामिन सी ज़्यादा है, तो हम यहाँ पे बादाम का तेल लिए हैं, ठीक है फ्रेंड। अब इसमें हम एक चम्मच और ऐड कर रहे हैं जो चावल का माड़ है। अब ये थोड़ा सा गाढ़ा हो गया है क्योंकि एलोवेरा जेल हम इसमें थोड़ा ज़्यादा ही डाले थे।
तो ये थोड़ा सा गाढ़ा हो गया तो इसे हमें थोड़ा पतला और करना है। तो एक से डेढ़ चम्मच इसमें हम और चावल का मार डाले हैं। चावल का मार मतलब कि हमारे स्किन पे जो मैजिक कर सकता है। अगर आप सिर्फ चावल का माड़ अपने फेस को क्लीन करके लगाती हैं तो वो अकेला ही आपके चेहरे के काले दाग धब्बे को भी हटाएगा और स्किन को टाइट भी करेगा। तो चावल का माड़ स्किन के लिए अमृत है। टमाटर भी बहुत अच्छा काम करता है फेस पे। अगर आप इसे रात में लगा करके सोती हैं तो सुबह जो आपका स्किन पे मैजिक दिखेगा, स्किन इतना सॉफ्ट दिखेगा, इतना ग्लोइंग हो जाएगा कि आपसे दो से तीन लोग तो ज़रूर पूछेंगे कि आप क्या लगा रही हो, अपने स्किन के लिए क्या कर रही हो। अगर आप इसे थोड़ा सा पतला और करना चाहती हैं तो इसमें चावल का माड़ या तो टमाटर का रस और डाल सकती हैं। फिलहाल मुझे इसी तरीके से लगाना पसंद है, ज़्यादा पतला मैं नहीं करती हूँ। तो अभी मैं लगा करके आप लोग को दिखा रही हूँ। लगाने के साथ साथ स्किन पे कितना ज़्यादा ग्लो आ गया है फ्रेंड। अगर आपके फेस पे बहुत ज़्यादा ओपन पोर्स की समस्या है, आंखों के आसपास का जो स्किन है बहुत ज़्यादा लूज हो गया है, विंटर अभी ख़त्म ही हुआ है और विंटर में स्किन बहुत ज़्यादा काला पड़ गया है, धूप में बैठ बैठ के स्किन का बैंड बज गया है, तो सिर्फ इस क्रीम को रेगुलर सात दिन लगा करके देखिए, जो मैजिक आपके फेस पे दिखेगा फिर मतलब कि आप जस्ट यही बोलेंगी वाओ, इसके बारे में आपने पहले क्यों नहीं बताया, क्योंकि मैं इसे खुद यूज कर रही हूँ। आज करीब एक महीना हो गया इसे यूज करते हुए और मैं बहुत ज़्यादा खुश हूँ फ्रेंड, और इसे आप ट्राई ज़रूर करिएगा। तो जैसे कि आप लोग देख सकते हैं कि ये बन गया है। बनाने के बाद आपके पास कोई भी क्रीम की खाली डिब्बी हो उसे धुलकर साफ़ कर लीजिएगा, ठीक है। उसमें कोई भी पानी ना लगा हो, पानी अगर लगा रहेगा तो फिर ये बहुत जल्द ख़राब हो जाएगा। इसे बनाकर आप महीना भर के लिए स्टोर कर सकती हैं, महीना भर आराम से ये चलेगा, क्योंकि इसमें हम कुछ ऐसा ऐड ही नहीं किए हैं कि इसे आपको फ्रिज में रखने की ज़रूरत पड़ेगी। बाहर महीना दिन आराम से चल जाएगा। तो अभी आप लोग देख सकते हैं कि हम यहाँ पे एक क्रीम की खाली डिब्बी थी उसे धुलकर साफ़ कर ली हूँ और उसमें मैं इस सारे क्रीम को भर दे रही हूँ। इसे बनाकर आप अपने बेड पे रख लीजिएगा और जब भी आप रात को सोने जाती हैं तो अपने फेस को अच्छे से क्लीन करिए। क्लीन करने के बाद इसे आप पाँच से छः बूंद लीजिए, पूरे फेस पे अप्लाई करिए। एक बात और आपको ध्यान देना है कि अगर आपका स्किन बहुत ज़्यादा ड्राई है, स्किन रूखा सूखा सा रहता है, दिन में कई बार मॉइस्चराइज़र अप्लाई करने की ज़रूरत पड़ती है, तो ऐसे में आप जो बादाम का तेल इसमें डाले हैं उसकी क्वांटिटी आप ज़्यादा कर लीजिएगा। फ़िलहाल मेरा जो स्किन है थोड़ा ऑयली है तो मैं यहाँ पे सिर्फ बहुत कम मात्रा में ही पाँच से छः बूंद डाली हूँ, ठीक है। तो बनाने का सही तरीका आप लोग को पता चल गया होगा। इसी बात पे वीडियो को एक लाइक करके अपने फैमिली में तुरंत शेयर कर दीजिए। इस क्रीम को हर एक एज के लोग अपने फेस पे लगा सकते हैं, चाहे आप तीस पार कर चुकी हैं, चाहे आपका एज चालीस है। आप इसे बनाइए, लगाइए और एक हफ्ता लगाने के बाद अपना फीडबैक कमेंट बॉक्स में देना मत भूलिएगा, क्योंकि ये क्रीम बहुत मैजिकल है। हाईली रिक्वेस्ट कर रही हूँ, हर बार की तरह वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करिएगा।